नमस्कार बच्चों स्वागत है आपका इस वीडियो में तो इस वीडियो में बच्चों हम जो पाठ बाज और सांप हैं उसका ये जो शीर्षक और नायक अंतरगत एक प्रश्ण और कहानी से जो कुल पांच प्रश्ण उनके दो प्रश्ण मलग कुल तीन प्रश्ण की तो बच्चों आप देख सकते हैं यह उत्तर है तो लेखक जीने इस कहानी के लिए दो नायकों सांप और बाज का चैन इसलिए किया है क्योंकि बिंदूओं में है ठीक है तो बाज को जहां अकाश की असीम शुन्यता से प्यार है वहीं सांप को अपने अंधकार युक्त ख प्रतीक बताया गया है अगर तुल्ला की जाए बाज को आकाश में उड़ने की स्वतंतरता से प्यार है जबकि सांप को खोखल में सिम्टा रहना ही पसंद है बाज अंतिम घड़ी तक आकाश में उड़ पाने क्या भिलाशा रखता है जबकि सांप भूल कर भी दो बारा ऐ गायल होने के बाद भी बाज ने यह क्यूं कहा मुझे कोई शिकायत नहीं विचार प्रकट करें तो बच्चो यह उत्तर दिख रहा है आपको आपके समक्ष गायल होने के बाद भी बाज जी ने कहा मुझे कोई शिकायत नहीं है क्यूंकि उन्होंने जिंदगी को जी भर कर जी लिया था, उनके शरीर में जब तक शक्ती थी, उन्होंने सभी सुख भोगे, उन्होंने अपने पंकों के दम पर दूर दूर तक उड़ान भरी थी, तथा अकाश की असी मुंचाईयों को वह अपने पंकों से नाप आए थे, ठीक है बच्चों? प्रश्न दो है, बाज जिन्दगी भर आकाश में ही उड़ता रहा, फिर घायल होने के बाद भी वह उड़ना क्यूं चाहता था? तो बच्चों यहरा उत्तर, जो हम बिंदूओं में लिखेंगे, बाज जिन्दगी भर आकाश में ही उड़ते रहे, फिर घायल होने पर भी उड़ना चाहते थे, क्यूंकि उन्हें आकाश की असीम सुन्यता से प्यार था, वह आजन्म, मलब जिन्दगी भर, जन्म भर करने तक ऐसा करना चाहते थे, उन्हें आकाश में स्वचंद उड़ना पसंद था, मलब बिना रोक टोक, और उन्होंने जिन्दगी से हार नहीं मानी थी, तो उन्हें साहस्त था, स्वतंतरता प्रिय थी, मलब इन दोनों अच्छे गुणों से प्यार था, बचे तीन